Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends देखिए, आज इस वीडियो में हम लोग 68th BPSC PT exam 2023 के लिए Drishti IAS का जो मॉडल पेपर आया हुआ है उसका यहाँ पर मॉडल पेपर नंबर टू को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। कल मैंने आपको मॉडल पेपर नंबर वन को कवर करा दिया था, अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर 68th BPSC संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा 2022, चूँकि वैकेंसी 2022 में आई हुई थी, और यहाँ पर देखिए संभावित परीक्षा तिथि 12 फरवरी 2023। चलिए सेशन आज के स्टार्ट करते हैं। पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। देखिए पहला प्रश्न पढ़ेंगे, थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ। प्रश्न पढ़ेंगे, यहाँ पर देखिएगा, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। एक तरफ नदी दिया गया है, दूसरे तरफ हड़प्पा स्थल दिए गए हैं। तो हड़प्पा जो था ये किस नदी के तट पर था? तो रावी नदी। कालीबंगा जो था ये आपका हो जाएगा घग्गर नदी। लोथल जो था ये भोगवा नदी, और रोपड़ जो था ये सतलज नदी के तट पर था। तो इसको अब आप लोग मिला लेंगे। राइट आंसर यहाँ से मैं आपको बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। चलिए अगला प्रश्न पढ़ेंगे कि निम्न में से कौन, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि प्रश्न और भी आपको स्पष्ट दिखाई दे। थोड़ा सा वीडियो क्वालिटी आप लोग बढ़ा लीजिएगा, 360 कर लीजिए वीडियो का क्वालिटी। देखिए निम्नलिखित में से कौन प्रस्थान त्रयी में सम्मिलित नहीं है? पूछा गया है कि इनमें से कौन प्रस्थान त्रयी में सम्मिलित नहीं है। देखिए श्रीमद् भागवत गीता, ब्रह्मसूत्र तथा उपनिषदों को सामूहिक रूप से प्रस्थान त्रयी कहा जाता है, जिनमें प्रवृत्ति और निवृत्ति दोनों मार्गों का तात्विक विवेचन है। तो यहाँ पर देखिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, भागवत। श्रीमद् भागवत गीता, ब्रह्मसूत्र और उपनिषदों के सामूहिक रूप को जो है प्रस्थान त्रयी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि उदयन वासवदत्ता की दंत कथा संबंधित है। ध्यान से सुनिएगा। देखिए फ्रेंड्स, यह जो दंत कथा है, इस कथा से वत्सराज उदयन और उज्जैन की राजकुमारी वासवदत्ता के मध्य होने वाले परस्पर संवाद के साथ तत्कालीन समाज पर प्रकाश डालने का प्रयास किया गया है। और इसका संबंध जो है किससे है, तो ये कौशाम्बी से है। Option number C right answer हो जाएगा। अगर आपको डाउट है तो एक बार आप सर्च भी कर सकते हैं। चलिए, चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य में गुजरात सम्मिलित था, यह प्रमाणित कैसे होता है? देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा आप लोग यहाँ पर स्पीड मेंटेन करेंगे क्योंकि यहाँ पर हम लोग लगभग डेढ़ सौ प्रश्न कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए थोड़ा सा आप लोग कोऑपरेट करिएगा। तो देखिए राइट आंसर इसका हो जाएगा रुद्रदामन के जूनागढ़ शिलालेख से। रुद्रदामन का जूनागढ़ या गिरनार अभिलेख संस्कृत भाषा में है, यह ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न करेंगे कि योधे, यहाँ मैं लिख भी देता हूँ ताकि और भी आपको स्पष्ट दिखाई दे, और योधे सिक्के पर किस देवता का अंकन मिलता है? तो इस पर जो है कार्तिकेय का अंकन मिलता है, कार्तिकेय या मुरुगन, ठीक है, दोनों नाम आप ध्यान रखेंगे, एक ही बात है, कार्तिकेय या मुरुगन।
नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे और इससे पहले मैंने आपको मॉडल पेपर वन कवर कराया हुआ है। साथ ही साथ फ्रेंड्स मैंने आपको बीपीएससी के इतिहास में अड़तीसवीं बीपीएससी से लेकर के सड़सठवीं बीपीएससी का जो री एग्जाम हुआ था वहाँ तक जितने भी प्रश्न जो है बिहार के इतिहास से पूछे गए हैं उनको भी मैंने आपको एक ही वीडियो में कवर कराया हुआ है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, देख लीजिएगा। और जल्द मैं बिहार के ज्योग्राफी वाला भी वीडियो अपलोड कर दूंगा। देखिए भारतीय इतिहास में यहाँ पर देखिए कुलियावाप तथा द्रोणावाप शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है। कुलियावाप, यहाँ मैं लिखता हूँ कुलियावाप तथा द्रोणवाप, इस शब्द का प्रयोग जो है किया गया है, पूछा गया है कि किसके लिए, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, भूमाप के लिए। ठीक है, गुप्त काल के दौरान किया गया है। उसके बाद देखिए शैव संतों किसके लेखन के संग्रह को पांचवा वेद भी समझा जाता है, उस संग्रह का क्या नाम है। तो इस संग्रह का जो नाम है यह तिरुमुराय है। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा, तिरुमुराय। यह तमिल भाषा में है। अच्छा, मणिक मैखले पूछा जाता है, इसके लेखक कौन है, तो शीतला सतनार हैं। इसके लेखक का नाम जरूर याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे और वीडियो के लास्ट में अपना अपना स्कोर कमेंट करके बताइएगा। कश्मीर के शासक जैनुल जैनुल आबिदीन का वास्तविक नाम क्या था? जैनुल आबिदीन जो था इसे कश्मीर का अकबर कहा जाता था और इसका जो वास्तविक नाम था यह आपका हो जाएगा शाही खां। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा मिलान करना है, एक तरफ शासक हैं और दूसरी तरफ उनकी रानियों का नाम दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर चंद्रगुप्त क्या क्या हो जाएगा, तो फ्रेंड्स ये हो जाएगा कुमार देवी, समुद्रगुप्त का दत्ता देवी, चंद्रगुप्त द्वितीय यानी कि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, कुबेर नाग और कुमार गुप्त प्रथम का हो जाएगा अनंत देवी। ठीक है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर तीन एक दो और चार हो जाएगा। देखिए तीन एक दो और चार इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। चलिए अगला प्रश्न कर लेंगे और इसी प्रकार से मैं अभी आपको तीन सेट कम से कम दृष्टि आईएएस का कवर करवाऊंगा, पांच सेट टोटल मैं आपको कवर करवा दूंगा। और भी मेरे पास आएगा तो और भी मैं आपको कवर करवा दूंगा। महमूद गजनी के साथ आने वाला मुस्लिम विद्वान कौन था? तो फ्रेंड्स ये अल बरूनी था। कौन था? अल बरूनी था। चलिए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं दृष्टि बिहार करंट अफेयर्स जनवरी 2023 उसी मासिक पत्रिका में यह जो है दिया गया है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लीजिए कि सूची एक से सूची दो का मिलान करना है और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर आपको यहाँ पर चुन करके बताने हैं। बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा आप लोग। देखिए दीवाने रियासत नौरोज, तो देखिए यहाँ पर देखिएगा फिरोज तुगलक नहरों का निर्माण, बलबन, बलबन बताइए ये कौन सा हो जाएगा? तो नौरोज त्यौहार इसने शुरू किया था अलाउद्दीन खिलजी। तो फ्रेंड्स ये आपका हो जाएगा दीवान रियासत है, दीवान रियासत है। जहांगीर के समय में थॉमस रो आया था। चलिए तो इसको मिला लीजिएगा, राइट आंसर तीन दो एक चार हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। चलिए अगला प्रश्न है कि फिर से मिलान करना है। देखिए सल्तनत काल के एक तरफ विभाग दिए गए हैं और वे किससे संबंधित थे। तो दीवान अर्ज जो था यह क्या था? तो देखिए दीवान अर्ज जो था फ्रेंड्स यह एक क्या था, रक्षा विभाग था, बलबन ने इसकी स्थापना करवाया था। दीवान रिसालत, देखिए दीवान रिसालत है, दीवान रिसालत के संबंध में इतिहासकारों का मतभेद है। कुछ लोग इसको फॉरेन अफेयर्स से संबंधित मानते हैं और कुछ लोग इसको एक धार्मिक विभाग मानते हैं। तो यहाँ पर देखिए धार्मिक विभाग दिया गया है, ठीक है। उसके बाद दीवान विजारत जो था, दीवान विजारत ये क्या था? तो दीवान विजारत जो था ये वित्त विभाग था और दीवान इंसा जो था ये शाही पत्राचार विभाग था। चलिए आगे बढ़ेंगे, मिला लीजिएगा। राइट आंसर यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्यकालीन भारत में महतर और पट्टिकल पदनाम किसके लिए प्रयुक्त होते थे? तो यह जो प्रयुक्त होते थे यह होते थे गांव के मुखिया के लिए, ग्राम मुखिया के लिए। अगला प्रश्न है, फिर से मिलान करना है। तो देखिए अकबर मिलान करेंगे तो फ्रेंड्स यह हो जाएगा आईने दहसाला। शेर शाह, तो शेर शाह ने सड़की आजम। उसके बाद मोहम्मद तुगलक, तो फ्रेंड्स ये आपका हो जाएगा प्रतीक मुद्रा और इल्तुतमिश तुर्क ए चहलगानी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। यहाँ पर इसका आंसर दिया गया है, ऑप्शन नंबर इसका बी जो होगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा कि निम्नलिखित में से किस सूफी संत ने कृष्ण को औलिया के रूप में माना? तो देखिए ये कौन थे? तो शाह मोहम्मद गौस थे। ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाएगा शाह मोहम्मद गौस। इन्होंने बाबर, हुमायूं और अकबर तीनों मुगल सम्राटों का कार्यकाल देखा है, इसको भी ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए अकबर द्वारा दीवान का, यहाँ देखिए ये प्रश्न मैंने दरोगा वाले सेट में भी कराया था, दीवान का पूर्ण रूपेण दर्जा दिया जाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो पूर्ण रूपेण पूछा गया है दीवान का, तो ये आपका हो जाएगा मुजफ्फर खां तुर्बती। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह ने अंग्रेजों को बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार की सुविधा प्रदान किया था? तो फ्रेंड्स ये फर्रुखसियर ने 1717 ईस्वी में फर्रुखसियर ने एक फरमान जारी करके किया था, तो ये फर्रुखसियर हो जाएगा। रिंग फेस की नीति का संबंध किससे है? तो रिंग फेस नीति का संबंध जो है यह फ्रेंड्स वारेन हेस्टिंग्स से है, ध्यान रखेंगे आप लोग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, फिर से सूची दिया गया है, मिलान करना है। तो यहाँ पर देखिएगा लॉर्ड डलहौजी तो व्यापगत का सिद्धांत, लॉर्ड कर्जन के समय बंगाल विभाजन, लॉर्ड रिपन स्थानीय स्वशासन का जनक इसको माना जाता है, स्वायत्त शासन, और लॉर्ड विलियम बेंटिंक सती प्रथा पर इसने प्रतिबंध लगाया था, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, चार तीन दो एक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा देखिए अगला प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन निम्नलिखित में से कौन था? तो देखिए सबसे अंग्रेजों का कट्टर दुश्मन जो था ये आपसे पूछा गया है, यह कौन था? तो फ्रेंड्स यह मौलवी अहमदुल्ला शाह थे और इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का फैजाबाद से नेतृत्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पर देखिएगा फिर से मिलान करना है। देखिए हसन निज़ामी बताइएगा, तो देखिए हसन निज़ामी जो होगा ये आपका हो जाएगा कौन सा इसमें से? तो ये आपका हो जाएगा ताजुल मासिर। उसके बाद खुवांद मीर, तो ये आपका हो जाएगा इसमें से खुवांद मीर जो है ये कानून हुमायूनी, इसको दूसरा हुमायूं नामा कहा जाता है, तो ये आपका हो जाएगा हुमायूं नामा। मोहम्मद काजिन, तो मोहम्मद काजिन हो जाएगा आलमगीर नामा। और भीमसेन जो है ये आपका क्या हो जाएगा? तो भीमसेन हो जाएगा आपका नुस्खाए दिलकुशा। ठीक है, चलिए इसको आप लोग अब मिला लीजिएगा, इसको ध्यान रखना है आपको। चलिए उसके बाद देखिएगा कि ईश्वर के बारे में सोचने के लिए मेरे पास वक्त नहीं है, क्योंकि अभी भी इस धरती पर ही बहुत काम किया जाना है। उपर्युक्त कथन जो है यह किसका है? तो यह कथन जो है फ्रेंड्स यह किसका है? तो ईश्वरचंद्र विद्यासागर जी का है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए फिर से मिलान करना है। देखिए व्यापगत सिद्धांत के अनुसार जो है डलहौजी के इनका विलय कब कब हुआ था यह पूछा गया है। तो देखिए संबलपुर का अगर हम विलय की बात करें तो इसका विलय हुआ था अठारह सौ उनचास में। सतारा का विलय जो हुआ था यह आपका हुआ था अठारह सौ अड़तालीस में। अवध का विलय हुआ था आपका अठारह सौ छप्पन में और झांसी का विलय अठारह सौ यहाँ पर चौवन हो जाएगा। ठीक है, इसको अब आप लोग मिला लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राइट आंसर मैं बता देता हूँ इसका बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न हमारा 24 नंबर कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता सी विजय राघवाचार्य ने किया था? तो ये किया था नागपुर अधिवेशन 1920, जो कि भारतीय इतिहास में, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इतिहास में सबसे विशाल अधिवेशन था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा मिलान करना है, समाचार पत्र है और दूसरे तरफ उसके संस्थापक है। अच्छा यहाँ बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए फ्रेंड्स अगर हम बात करें इसमें से तो दैनिक आज का संस्थापक कौन था? दैनिक आज का बताइएगा राइट आंसर इसमें से क्या हो जाएगा। देखिए दैनिक आज का जो संस्थापक थे ये कौन थे? तो फ्रेंड्स ये हो जाएगा आपका शिव प्रसाद गुप्ता। कौन थे? शिव प्रसाद गुप्ता थे। ठीक है, मैं मिला भी देता हूँ आपको एक एक करके। तो ये आपका शिव प्रसाद गुप्ता हो जाएगा। द लीडर अभ्युदय ये किसका था? तो मदन मोहन मालवीय का। नेशनल हेराल्ड तो फ्रेंड्स ये जवाहरलाल नेहरू का था। और द पायनर जो था जॉर्ज एलन का था। किसका? जॉर्ज एलन का। तो यहाँ एलन बना लीजिएगा, जॉर्ज एलन। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यहाँ से मिला लीजिए। चलिए आगे बढ़ेंगे कि सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का प्रथम भारतीय अध्यक्ष कौन था?
तो 1925 में बने थे सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के प्रथम भारतीय अध्यक्ष विट्ठल भाई पटेल, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न करेंगे कि दूसरे गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस के एक प्रतिनिधि के रूप में भाग लेने के लिए महात्मा गांधी बंबई से लंदन जिस पानी के जहाज में गए थे उसका नाम क्या था? तो राजपूताना था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए कि किस व्यक्ति ने सर्वप्रथम भारत में प्रथम मुस्लिम राज्य का प्रस्ताव रखा था। ध्यान से सुनिएगा, 1930 में, 1930 में मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन में जो है मोहम्मद इकबाल ने पृथक मुस्लिम राज्य का प्रस्ताव रखा था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर इसका। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस एक ने सुभाष चंद्र बोस को देश नायक कहा था? तो इनको कहा था रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। लॉर्ड माउंटबेटन की अध्यक्षता में बनी विभाजन परिषद में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो फ्रेंड्स ये किया था जवाहरलाल नेहरू जी ने और सरदार पटेल जी ने। तो तीन और चार इसका राइट आंसर होगा, जो कि ऑप्शन में यहाँ सी में दिया गया है, केवल तीन और चार। उसके बाद देखिए संघीय मंत्रिपरिषद के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? नहीं पूछा गया है, बताइएगा। सभी ऑप्शन को पढ़िए, चारों ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। ऑप्शन ई तो आपको पता ही है। तो यहाँ पर देखिएगा जो सही नहीं है, मंत्रिपरिषद द्वारा दिया गया परामर्श न्यायिक समीक्षा के अधीन होता है, ये गलत दिया गया है, ठीक है। बाकी सभी के सभी यहाँ पर सही दिए गए हैं, एक बार ध्यान से इनको पढ़ लीजिएगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो के अधीन अंतर्राज्य परिषद की स्थापना करने के लिए सशक्त है। देखिए अंतर्राज्य परिषद अनुच्छेद दो के अधीन जो है केंद्र और राज्यों के बीच समन्वय स्थापित करने के लिए राष्ट्रपति कर सकता है। पहली बार इसकी स्थापना, इसका गठन 1990 में किया गया था, ठीक है। इसको भी ध्यान रखेंगे तो भारत का राष्ट्रपति हो जाएगा। उसके बाद देखिए भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य की राजभाषा या भाषाएं अपनाने की प्रक्रिया है, प्रक्रिया है पूछा गया है, तो अनुच्छेद 345 में है। सारे के सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, लेवल भी अच्छा खासा है इस सेट का। मिलान करना है, बताइएगा, मिलान कीजिए एक बार आप लोग खुद से। चौंतीस नंबर प्रश्न है। देखिए समानता का अधिकार जो है यह अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह में है। स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस सौ उन्नीस से बाईस में है। संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार उनतीस तीस में है और धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस छब्बीस अनुच्छेद में है, ठीक है। चलिए राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। सिविल सेवकों को प्राप्त संवैधानिक सुरक्षण किस अनुच्छेद के द्वारा सुनिश्चित किया जाता है? तो यह अनुच्छेद 311 हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि भारतीय मृदाओं में यानी कि मिट्टी में जिस सूक्ष्म तत्व की सर्वाधिक कमी है वह कौन सा है? तो फ्रेंड्स यह जिंक है, जस्ता है। नागार्जुन सागर स्थित है, तो नागार्जुन सागर जो है यह कृष्णा नदी पर है। किस नदी पर है? तो फ्रेंड्स यह कृष्णा नदी पर है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा।
सुमेलित करना है नियाग्रा प्रपात जो है, नियाग्रा प्रपात तो फ्रेंड्स ये आपका न्यूयॉर्क हो जाएगा। हजार झीलों का भ्रम जो है ये आपका फिनलैंड हो जाएगा। भूमि यहाँ बना लीजिएगा, हजार झीलों की भूमि। एफिल टावर जो है ये पेरिस में है, यहाँ पेरिस बना लीजिए, ये टाइपिंग एरर हुआ है। विश्व की छत पामीर का पठार, ठीक है। तो राइट आंसर चार तीन दो एक जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। चलिए उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी नाइन नंबर, वायुमंडल की लंबवत संरचना में सबसे निचली सतह कौन सी होती है? तो यह क्षोभ मंडल है, यानी कि ट्रोपोस्फीयर हो जाएगा इसका राइट आंसर। किसी भी अगर प्रश्न में आपको डाउट है, वैसे मैंने डबल क्रॉस वेरीफाई किया हुआ है, चलिए तो कमेंट करके आप बताइएगा। देखिए बेंगलुरु जो है ये आपका क्या हो जाएगा, तो बेंगलुरु वायुवान हो जाएगा। कोरबा, अच्छा कोरबा कहाँ पर है, तो छत्तीसगढ़ में है। ये आपका एल्युमिनियम के लिए। जमशेदपुर जो है यह झारखंड में है, यह आपका हो जाएगा लौह इस्पात के लिए। और मलजखंड जो है यह मध्य प्रदेश में है, यह आपका तांबा हो जाएगा, ठीक है। तो इसको मिला लीजिएगा, राइट आंसर तीन चार एक दो, तीन चार एक और दो, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद देखिएगा कि असहयोग आंदोलन के स्थगन संबंधी घटनाओं का सही क्रम इंगित करें। सही क्रम तो चौरी चौरा में पुलिस कांड, फिर उग्र भीड़ द्वारा पुलिस थानों को जलाना, गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन का स्थगन और गांधी जी की गिरफ्तारी। बिल्कुल क्रम से दिया गया है, एक दो तीन चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तो ये वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है, मानस असम में है, कान्हा मध्य प्रदेश में है। चलिए उसके बाद देखिए दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बिहार राज्य जनसंख्या के अनुसार देश में किस स्थान पर है, तो जनसंख्या के अनुसार जो है यह तीसरे नंबर पर है, सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश की जनसंख्या है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि जलप्रपात दिया गया और किस नदी पर है। दूध सागर जो है यह गोवा में है, मांडवी नदी पर। डुडुमा जो है, डुडुमा उड़ीसा और आंध्र प्रदेश की सीमा पर है यह डुडुमा। मचकुंड नदी पर। गोकक जो है, गोकक जो है यह कहाँ, कर्नाटक में घाट प्रभा पर। और जोग ये भी कर्नाटक में है, शरावती नदी पर। तो इसको अब आप लोग मिला लेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, तो इसका चार दो एक तीन हो जाएगा, ठीक है। चार दो एक और तीन, जो कि कहाँ पर दिया गया, ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए ए में दिया गया है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला सबसे अधिक घने पतझड़ वाले वन क्षेत्र से घिरा हुआ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये आपका पश्चिम चंपारण जिला है, option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि उन्नीस सौ इक्कीस में गांधी जी ने पटना में उद्घाटन किया था, तो उन्नीस सौ इक्कीस में किया था बिहार विद्यापीठ का। किसका? बिहार विद्यापीठ का। उसके बाद देखिएगा प्रकाश तरंगों से वायु, प्रकाश तरंगों के वायु से कांच में जाने पर जो वेरिएबल्स हैं वो कौन प्रभावित होते हैं, तो इसमें से पूछा गया है कि प्रभावित होते हैं वो कौन से हैं। तो प्रभावित जो होंगे फ्रेंड्स ये कौन कौन से होंगे, तो ये आपका हो जाएगा तरंग दैर्ध्य और वेग, ठीक है, ध्यान रखेंगे, आवृत्ति नहीं होती है प्रभावित। उसके बाद देखिए निम्नलिखित कथन पर विचार करना है आपको। यहाँ पर एक, दो और तीन दिया गया है, तीनों को ध्यानपूर्वक आप एक बार पढ़िए, थोड़ा देर इंतजार करिए, पॉज कर लीजिए और पढ़िए। और यहाँ पर देखिएगा इसमें से आपको चुन करके बताना है कि कौन सा इसमें से सही दिया गया है, ठीक है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Right answer option number D हो जाएगा, केवल तीन। केवल तीन में क्या है? तो देखिए वातानुकूलक में कक्ष वायु में वाष्पित कुंडली में उष्मा का निष्कर्षण होता है तथा द्रवणित कुंडली पर उष्मा का निरसन होता है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे 49 नंबर कि सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है नाभिकीय संलयन के द्वारा। उद्योग है उनका केंद्र है, पूछा गया सुमेलित नहीं है इसमें से कौन? तो यहाँ पर देखिएगा चीनी, सिलवासा ये सुमेलित नहीं है, बाकी सभी सुमेलित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्ट्रेटलाइट होता है, स्ट्रेटलाइट क्या है? तो अधिक ऊंचाई पर समताप मंडल में स्थापित वायुपोत है, या ऑप्शन नंबर इसका सी जो होगा राइट आंसर बिल्कुल हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा कि प्रकाश वैद्युत प्रभाव के आविष्कारकर्ता कौन थे, बताइएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसके आविष्कारकर्ता जो थे ये हेनरिक रुडोल्फ हर्ट्ज थे, तो हर्ट्ज राइट आंसर हो जाएगा। भूपर्पटी पर सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो फ्रेंड्स यह ऑक्सीजन है। उसके बाद देखिएगा कि ताम्र संदूषण से बचने के लिए पीतल के बर्तनों पर सामान्यतः किस धातु की परत चढ़ाई जाती है? तो यह धातु जो है, यह धातु कौन सी है, किसकी परत चढ़ाई जाती है? तो फ्रेंड्स यह टीन की परत चढ़ाई जाती है, ठीक है। चलिए उसके बाद पचपन नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर कि पानी की टंकी में फंगी को नष्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला रसायन कौन सा है? तो फ्रेंड्स यह जो रसायन है यह कॉपर सल्फेट है। कौन सा है? कॉपर सल्फेट है। उसके बाद देखिएगा कि जैव विकास के संदर्भ में सांपों के अंगों का लोप होने की स्पष्ट किया जाता है। तो फ्रेंड्स ये आपका हो जाएगा अंगों का उपयोग तथा अनुप्रयोग किए जाने से, ऑप्शन नंबर इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है, कौन से भाग से? तो फ्रेंड्स ये होती है तने से। अगला प्रश्न है कि मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है? इसमें से देखिए ट्रिप्सिन, टाइलिन, पेप्सिन ये पाचक एंजाइम है। यहाँ पर देखिए गैस्ट्रिन जो है यह एक पेप्टाइड हार्मोन है, तो option number B right answer हो जाएगा, ये एंजाइम नहीं है। निम्नलिखित में से यौगिकों के किस समूह को सहायक आहार कारक कहा जाता है? सहायक आहार कारक जो है यह कहा जाता है विटामिन को। किसको कहा जाता है? विटामिन को कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन क्लोरोफिल का घटक नहीं है? तो इसमें से देखिएगा क्लोरोफिल का घटक कार्बन, मैग्नीशियम, हाइड्रोजन है, कैल्शियम नहीं है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए कौन सा युग में इसमें से सुमेलित नहीं है? सरदार सरोवर बांध नर्मदा, नर्मदा सही है, तिलैया बांध कोनार नदी गलत है। तिलैया जो है यह बरा किस नदी पर है?
बराकर पर है, ठीक है, बराकर नदी पर है, यह गलत दिया गया है। गांधी सागर, चंबल, उसके बाद नागार्जुन सागर, कृष्णा, यही वाला सुमेलित नहीं है। चलिए उसके बाद 62 नंबर है कि जीवाणु भोजी यानी कि बैक्टीरियोफेज क्या है? तो बैक्टीरियोफेज क्या है, किसे कहते हैं? तो विषाणु संक्रमित करने वाला, सॉरी जीवाणु को संक्रमित करने वाला विषाणु, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मलेरिया में निम्न में से कौन सा अंग जो है प्रभावित होता है? तो इसमें प्लीहा, तिल्ली ये प्रभावित होता है, option number D right answer हो जाएगा। प्रोटोजोआ से होता है मलेरिया, ठीक है, मादा एनाफिलिज मच्छर इसका वाहक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पर देखिएगा अपरूपांतरण एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा, बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, ये आपका हो जाएगा कैंसर कोशिकाओं में और अधिक विभाजन का सफलतापूर्वक संदमन किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए साधारणतया ओरोबैंकी खरपतवार पाया जाता है। देखिए ओरोबैंकी खरपतवार जो है यह अगर हम बात करें तो मुख्यतः यह सरसों में पाया जाता है। सरसों के अलावा टमाटर, बैगन, तंबाकू, आलू का परजीवी खरपतवार भी यह है, यह है टमाटर, बैगन, तंबाकू, आलू। तो यहाँ तंबाकू सरसों का मुख्यतः है, सरसों ऑप्शन में रहेगा तो सरसों आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारत में जनसंख्या का अनुसार तीसरा और क्षेत्रफल का बारहवां राज्य, इसका आंसर मैं चाहता हूं कि आप कमेंट करके बताएं, ये आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है, इसका आंसर। चलिए 66 नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध पुस्तक फाउंडेशन ऑफ इंडियन कल्चर के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स इसके लेखक जो हैं कौन है? तो याद रखना है श्री अरविंदो। अगला प्रश्न है कि सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी कहाँ पर है? तो यह गुड़गांव में है, हरियाणा में है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, यहाँ पर देखिएगा कि आर एन मल्होत्रा कमेटी संबंधित है, तो आर एन मल्होत्रा कमेटी जो है फ्रेंड्स यह बीमा क्षेत्र में सुधार के लिए 1993 में आरबीआई के पूर्व गवर्नर आर एन मल्होत्रा की अध्यक्षता में किया गया था और उन्नीस सौ चौरानवे में इसने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी, तो बीमा क्षेत्र से। उसके बाद देखिए किसी देश की प्रति व्यक्ति आय प्राप्त की जाती है तो राष्ट्रीय आय और जनसंख्या दोनों से, ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। सापेक्ष निर्धनता यानी कि रिलेटिव पॉवर्टी का अर्थ क्या है? सापेक्ष निर्धनता आय में पाई जाने वाली असमानताओं को प्रकट करती है, तो आर्थिक असमानता। नेक्स्ट क्वेश्चन के विद्युत शक्ति की इकाई कौन सी है इसमें से? तो विद्युत शक्ति की इकाई वाट हो जाएगा, ठीक है। एम्पियर जो है यह धारा की, विद्युत धारा की, वोल्ट जो है यह विद्युत वाहक बल का है, कूलम जो है ये आवेश का है। चलिए अगला प्रश्न है, मिलान करना है त्वचा कैंसर, तो त्वचा कैंसर जो है फ्रेंड्स ये आपका कौन सा हो जाएगा इसमें से? तो ये आपका पराबैंगनी प्रकाश, ध्वनि प्रदूषण, डेसिबल, वैश्विक तापन, कार्बन डाइऑक्साइड और ओजोन क्षेत्र, ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन।
तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, मिला लीजिएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए 74 नंबर देख लीजिएगा, सबसे छोटा जीव जो स्वयं विकास एवं प्रजनन करने में समर्थ है यह कौन सा है? तो ये माइकोप्लाज्मा है। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स यह कशेरुक रज्जु में राइट आंसर हो जाएगा। शर्कराओं में सबसे मीठी कौन सी है इसमें से? शर्कराओं में सबसे मीठी जो है यह फ्रक्टोज हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बीपीएससी में ये कई बार पूछा गया है, इसको आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला धारवाड़ भूस्तरीय रचना वाला नहीं है? ये भी बीपीएससी में पूछा गया प्रश्न है, तो रोहतास इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार सरकार के सात निश्चयों में कौन सा सम्मिलित नहीं है? सम्मिलित नहीं है सात निश्चय में, तो देखिए ये बाल कल्याण नहीं है। सात निश्चय टू को भी एक बार आप अच्छे से पढ़ के जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष 1632 ईस्वी में बिहार के पटना शहर में कौन सी कंपनी ने अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी? तो डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किया था। ये भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। बिहार में सर्चलाइट समाचार पत्र के संपादक तो मुरली मनोहर प्रसाद थे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ये भी प्रीवियस ईयर का प्रश्न है। बिहार हिस्ट्री में आप जाएंगे तो ये प्रश्न मैंने ऑलरेडी आपको करा दिया है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि बिहार हिस्ट्री वाला देख लीजिएगा। 1908 के छोटा नागपुर काश्त अधिनियम ने रोक लगाई, तो ये रोक लगाया था बैठ बेगारों पर, option number D right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा भारतीय संविधान को संविधान सभा के द्वारा अंगीकृत कब किया गया था? तो आपको पता है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया था। अगला प्रश्न है कि लोकसभा को कार्यकाल पूरा होने से पहले भंग किया जा सकता है। लोकसभा को कार्यकाल पूरा होने के पहले भंग किया जा सकता है तो प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा, option number D right answer हो जाएगा। तिहत्तरवां संविधान संशोधन कानून की वैधानिक शुरुआत जो है किस संविधान संशोधन बिल से हुई थी? तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज को जो है संवैधानिक दर्जा दिया गया था और इसकी शुरुआत जो है वैधानिक शुरुआत किस संविधान संशोधन बिल से हुई थी? तो ध्यान रखेंगे राइट आंसर हो जाएगा चौंसठवें संविधान संशोधन बिल से। अगला प्रश्न है हमारा कि भारतीय संविधान में संशोधन द्वारा शिक्षा का अधिकार कब जोड़ा गया? देखिए फ्रेंड्स 1 अप्रैल 2010 से शिक्षा का अधिकार कानून लागू हुआ है, तो 1 अप्रैल 2010 हो जाएगा। उसके बाद देखिए राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का प्रधान कौन होता है? चलिए ये भी आप कमेंट करके बताइए। सिंपल सा क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूँ, इसका आंसर आप कमेंट करके बताइए। दो प्रश्न मैंने आपसे पूछ लिया। देखिए भूमि सुधार किस विषय के अंतर्गत आता है? तो यह राज्य सूची का विषय है, और अगर अनुसूची पूछे भूमि सुधार तो नौवीं अनुसूची से संबंधित है, नौवीं अनुसूची से। और यह किस का विषय है? तो राज्य सूची का विषय है। उसके बाद देखिए संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक ही बार प्रयोग हुआ है और वह हुआ है फ्रेंड्स किसमें? तो अनुच्छेद तीन सौ बावन में। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन का अधिकार क्षेत्र में नहीं आता? इस तरह का प्रश्न सिक्सटी सेवेंथ बीपीएससी का जो एग्जाम हुआ था आठ मई के दिन उसमें पूछा गया था, ठीक है। तो इसमें से देखिए सार्वजनिक अनुशासन का रख रखाव ये नहीं आता है। ये जितने भी कार्य हैं स्थानीय स्वशासन के, पंचायती राज के, ये मैंने आपको कराया भी है, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं, फिर से मैं दोबारा से भी करवा दूंगा आपको। चलिए अगला प्रश्न करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत न्यायालयों द्वारा संसद की कार्यवाहियों की जांच करना प्रतिबंधित किया गया है। देखिए सारे के सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट ही हैं, तो राइट आंसर आपका अनुच्छेद एक सौ बाईस हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन इसमें से सही नहीं है बताइएगा। तो देखिए धन यहाँ पर विधेयक की शुरुआत राज्यसभा में होती है, गलत दिया गया, यहीं से नहीं है, लोकसभा में ये प्रस्तुत किया जाता है। अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो है दिनांक रेखा इंटरनेशनल डेट लाइन यहाँ खींची जाती है, तो प्रशांत महासागर से होकर के यह गुजरती है, प्रशांत महासागर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में जाड़े के मौसम में बारिश होती है? तो यह तमिलनाडु में होती है। अगला प्रश्न है हमारा 94 नंबर, स्कोर आप लोग बता के जाइएगा। हिंद महासागर और लाल सागर को जोड़ने वाली जल संधि कौन सी है? तो यह जल संधि जो है हिंद महासागर और लाल सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो यह है बाब अल मंडेव। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किस स्थान पर चिनाब व्हाइट वाटर राफ्टिंग महोत्सव की शुरुआत की गई है? अब यहाँ से करंट अफेयर्स का क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है जो कि इम्पोर्टेंट यह सेक्शन है, तो ये आपका जम्मू कश्मीर हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अभी हाल ही में किस देश को नोबेल पुरस्कार समारोह से प्रतिबंधित कर दिया गया? तो रूस और बेलारूस के बाद ईरान को अब प्रतिबंधित किया गया है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस राज्य में फ्रांस और भारत के बीच गरुड़ नामक द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास किया जा रहा है? गरुड़ याद रखेंगे, भारत और फ्रांस के बीच जो है यह सैन्य अभ्यास है, और यह कहाँ पर किया जा रहा है? तो जोधपुर राजस्थान। यह सातवां संस्करण है इसका, याद रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा एएफसी एशियाई कप 2023 की मेजबानी की जाएगी? तो फ्रेंड्स यह एक फुटबॉल चैंपियनशिप है और यह कतर में की जाएगी, ठीक है। भारत का पहला लिथियम सेल विनिर्माण संयंत्र भारत के किस राज्य में शुरू किया गया है? तो फ्रेंड्स यह शुरू किया गया है आंध्र प्रदेश में। अगला प्रश्न है हंड्रेड नंबर की संयुक्त राज्य संयुक्त राष्ट्र की विश्व जनसंख्या संभावनाएं 2022 की रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक जनसंख्या 15 नवंबर 2022 तक कितने अरब तक पहुंचने का अनुमान है? तो फ्रेंड्स यह 8 बिलियन हो जाएगा इसका राइट आंसर है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा कि इंडिया आउट अभियान किस देश से संबंधित है? तो इंडिया आउट मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल्ला यामीन अब्दुल्ला यामीन ने शुरू किया था। हालांकि वहाँ की जो राजनीतिक दलें थीं उन्होंने इसका विरोध किया था इस अभियान का, तो मालदीव हो जाएगा। अगला प्रश्न कि भारत का पहला और दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट रिलायंस द्वारा किस शहर में स्थापित किया जाएगा? तो यह गुजरात के हजीरा में, ठीक है। चलिए, भारत सरकार ने जैव विविधता संरक्षण पर किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो फ्रेंड्स ये किया है नेपाल के साथ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि मैनग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस तारीख को मनाया गया? तो यह 26 जुलाई के दिन मनाया गया है। भारत का पहला बहुआयामी साहसिक खेल अभियान किस देश में आयोजित किया गया था? तो फ्रेंड्स यह किया गया था फ्रांस में। उसके बाद देखिए किस राज्य ने नीति आयोग के इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2022 में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो फ्रेंड्स ये किया है कर्नाटक ने। अच्छा, अगर हम बात करें कि पहाड़ी और पूर्वोत्तर राज्यों में तो मणिपुर ने पहला स्थान हासिल किया है, केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़ पहला स्थान हासिल किया है। शीर्ष स्थान कर्नाटक का रहा है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2022 में, दूसरे स्थान पर रहा है तेलंगाना और तीसरा स्थान पर रहा है हरियाणा। उसके बाद देखिए भारत का पहला वन विश्वविद्यालय निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स ये किया जाएगा तेलंगाना में, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि मिखाइल गोर्बाचेव, यहाँ पर देखिए मिखाइल गोर्बाचेव जिनका इक्यानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया, किस देश के थे? तो ये रसिया के थे, ठीक है। चलिए ऑस्ट्रेलियाई ग्रैंड प्रिक्स 2022 किसने जीता है? ऑस्ट्रेलियाई ग्रैंड प्रिक्स 2022 जीता है चार्ल्स लेकर ने, चार्ल्स लेकर ने जीता है, लेकलर। ये कहाँ के हैं फ्रेंड्स? तो ये मोनाको के हैं, मोनाको के। उसके बाद देखिए 2023 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी के लिए किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश को चुना गया है? तो पहले ये जम्मू कश्मीर में होना था लेकिन बदल करके दिल्ली किया गया, ठीक है। और ये प्रश्न सिक्सटी सेवेंथ बीपीएससी में पूछा भी गया था। निम्नलिखित में से कौन नदियों में नाइट नेविगेशन ऐप लॉन्च करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर नौका सेवाओं के लिए देश में नदियों में पहली बार नाइट नेविगेशन मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया, असम हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि 15 नवंबर 2022 को किस राज्य में पंचायत अनुसूचित विस्तार अधिनियम पेशा लागू किया गया? तो फ्रेंड्स ये किया गया है कहाँ पर? तो मध्य प्रदेश में। कहाँ पर? तो मध्य प्रदेश में। किसके द्वारा डिजिटल शक्ति अभियान 4.0 की शुरुआत की गई है? डिजिटल शक्ति अभियान 4.0 की शुरुआत की गई है राष्ट्रीय महिला आयोग के द्वारा। मोती मुख्य रूप से बना होता है, तो मोती जो है मुख्य रूप से कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। वनस्पति तेलों के हाइड्रोजनीकरण में निम्नलिखित में से किस उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स देखिए इसमें निकेल उत्प्रेरक का इस्तेमाल किया जाता है। फिटकिरी गंदे पानी को किस प्रक्रिया के द्वारा स्वच्छ करती है? तो यह करती है स्कंदन के द्वारा। चलिए 117 नंबर देखिए, मनुष्य की आंख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब जिस भाग पर बनता है वह क्या है? तो वह रेटिना है, दृष्टि पटल है। सुमेलित करना है, देखिए रेडियम का आविष्कार जो है किसने किया था? तो मैडम क्यूरी ने किया था। पेनिसिलिन अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, एक्सरे रोंगजन ने और चेचक के टीका एडवर्ड जेनर ने इसको खोजा था। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए हो जाएगा दो एक चार तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विरंजक चूर्ण के लिए कौन सा कथन असत्य है? जल में अधिक विलय होता है, ये गलत है। जल में विलय होता है लेकिन पूर्ण रूप से यह विलय नहीं होता, अधिक विलय नहीं होता है, यही वाला असत्य है। हल्के पीले रंग का चूर्ण है, सही है, ऑक्सीकारक है और तनु अम्ल की प्रतिक्रिया से क्लोरीन निष्कासित करता है, ये तीनों सही दिया गया, जबकि पहला वाला गलत है, तो गलत यही हो जाएगा। पूर्ण रूप से यह विलय नहीं है, ठीक है, अधिक गलत दिया गया है, कम विलय होता है।
प्रथम विश्व युद्ध में निम्नलिखित में से किसका एक रासायनिक आयुध के रूप में प्रयोग किया गया था? तो मस्टर्ड गैस का किया गया था। निम्नलिखित में से यहाँ देखिए गैस युग्मों में से किसका मिश्रण खानों में अधिकतर होने वाले विस्फोटों का कारण है? तो जो खान होते हैं वहाँ मीथेन होता है, मीथेन और वायु, ठीक है, ऑप्शन नंबर ई होगा इसका राइट आंसर। उसके बाद देखिए अग्नाशय के पाचक रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन निम्न में से कौन सा है? तो यह हार्मोन जो है पूछा गया है, यह हार्मोन जो है यह सिक्रेटिन है और यह छोटी आंत के द्वारा इसका उत्पादन होता है सिक्रेटिन का। उसके बाद देखिएगा जनन ग्रंथि इसमें से कौन सा है? प्रोजेस्ट्रॉन है। पीयूष ग्रंथि, तो पीयूष ग्रंथि वृद्धि हार्मोन होता है स्रावित। अग्नाशय ग्रंथि तो इंसुलिन हो जाएगा, अधिवृक्क कार्टिसोन हो जाएगा, ठीक है। चलिए मिला देता हूँ राइट आंसर मैं आपको इसका बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर इसका ये राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि तो लीवर है, यकृत है। फिर से यहाँ पर देखिए मिलान करना है, तो चलिए इसको मिला लेते हैं हम लोग। एसीटोन जो हो जाएगा ये नाखून पॉलिश में हो जाएगा, कार्बन टेट्राक्लोराइड अग्निशमन हो जाएगा, उसके बाद हाइड्रोजन परऑक्साइड जो है ये घाव की मरहम पट्टी और द्रव अमोनिया प्रशीतक। तो दो एक तीन चार इसका दो एक तीन चार राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे कि मकड़ी में कितने टांगे पाई जाती है, तो मकड़ी में आठ टांग पाई जाती है, और अगर आंख पूछेगा तो मकड़ी में आठ आंख भी होते हैं, आठ हो जाएगा। उसके बाद देखिए जब वृक्क जो है कार्य करना बंद कर दे तो निम्न में से कौन सा पदार्थ जमा हो जाता है? तो रक्त में नत्रजनित अपशिष्ट पदार्थ जमा हो जाते हैं। उसके बाद चलिए अगला प्रश्न है कि किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी ने आर्टेमिस वन, ठीक है, आर्टेमिस वन मिशन लॉन्च किया है? तो यह नासा ने किया है, नासा का यह मून मिशन है, ठीक है, याद रखेंगे, नासा अमेरिका हो जाएगा। हाल ही में जारी क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान पहला, दूसरा और तीसरा, यह स्थान खाली रहा है, किसी भी देश को नहीं दिया गया। चौथे स्थान पर रहा है कौन सा कंट्री? तो चौथे स्थान पर रहा है, याद रखेंगे डेनमार्क। भारत इसमें आठवें स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि Satyajit Ray life time achievement award 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो देखिए स्पेनिश फिल्म निर्देशक हैं ये, इनका नाम है कार्लेस सोरा, ठीक है। इन्हीं को जो है गोवा में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के तिरपनवें संस्करण समारोह में इससे सम्मानित किया गया। उसके बाद देखिएगा कि हाल ही में किस समूह के द्वारा ग्लोबल शील्ड योजना लॉन्च की गई है? ग्लोबल शील्ड योजना जी सेवन के द्वारा लॉन्च की गई है। नवंबर 2022 में केंद्र सरकार ने किसे नीति आयोग का पूर्णकालिक सदस्य नियुक्त किया? अच्छा, नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है वर्तमान में, जरा आप मुझे कमेंट करके अभी तुरंत बताइए इसके उपाध्यक्ष कौन है, और हो सके तो इसके सीईओ का भी नाम लिख देंगे, ठीक है। दोनों की नई नियुक्ति हुई है। तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा इसमें से डॉक्टर अरविंद अरविंद विरमानी, ठीक है।
उसके बाद देखिए हाल ही में किस राज्य ने कावेरी दक्षिण वन्यजीव अभ्यारण्य को राज्य का सत्रहवां वन्यजीव अभ्यारण्य अधिसूचित किया है? तो यह राज्य है तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनवरी 2023 में वाराणसी और किसके बीच दुनिया की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा शुरू की गई है? तो वाराणसी से असम के बोगीबिल, बोगीबिल जो कि डिब्रूगढ़ हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है, यहाँ डिब्रूगढ़ दिया गया है। चलिए बोगीबिल आप ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से किस शहर में विश्व की पहली वैदिक घड़ी स्थापित की जाएगी? तो यह की जाएगी उज्जैन में। कहाँ पर? तो ये की जाएगी उज्जैन में। चलिए 136 नंबर देखेंगे कि प्रतिष्ठित वेली के एसफोर्ड पदक जीतने वाली पहली भारतीय वैज्ञानिक कौन बन गए हैं? तो फ्रेंड्स ये सुभाष बाबू बन गए। सुभाष बाबू बेली के एसफोर्ड पदक। उसके बाद अगर बात करें American Society of Tropical Medicine and Hygiene award 2022 भी इन्होंने जीता है, इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि किस देश ने 2022 यूईएफए यूरोपीय महिला फुटबॉल चैंपियनशिप जीती है? तो फ्रेंड्स ये जीता है इंग्लैंड ने। 14 नवंबर 2022 को किसे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 दिया जाने की घोषणा किया गया है? चलिए इसका आंसर आप मुझे बताइएगा, ये आखिरी क्वेश्चन पूछ रहा हूँ आपसे, और अपना स्कोर कमेंट करके आप लोग बताइए। चलिए स्कोर ही बता दीजिए, मैं बता देता हूँ। शरद कमल अचंता को दिया गया है जो कि टेबल टेनिस के प्लेयर हैं। चलिए अपना स्कोर बताइएगा, हम लोग केवल जो है 140 तक कवर करेंगे, मैथ वाले क्वेश्चन को हम लोग नहीं कवर करेंगे। नवंबर 2022 में वैन इंडिया तटीय अभ्यास सी विजिल 2022 का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? तो यह कौन सा संस्करण है? तीसरा है। आखिरी क्वेश्चन है हमारा कि 2025 कबड्डी विश्व कप कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स यह किया जाएगा इंग्लैंड के वेस्ट मिडलैंड्स में, ठीक है, इंग्लैंड के वेस्ट मिडलैंड में। अपने स्कोर बता दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। पहला नंबर मॉडल पेपर देख।